हर किसी का सपना होता है कि उसका अपना पक्का मकान हो, लेकिन गरीबी और हालात उनके इस सपने को पूरा नहीं होने देते। ऐसे में इन लोगों के सपने को पूरा करने का बीड़ा उठाती है सरकार, और सरकार की अगर नीयत अच्छी हो तो ऐसे लोगों के सपने को साकार करने में ज़्यादा समय नहीं लगता। ऐसा ही एक सपना संजोया था राजगढ़ के कटोली गांव निवासी हीरा सिंह ने, लेकिन उनके सपने के रास्ते में रोड़ा बन रही थी उनकी गरीबी। लेकिन प्रदेश सरकार के मुख्यमंत्री आवास योजना ने उनके सपने को साकार कर दिया है। जी हां, उन्हें ग्राम पंचायत प्रधान मुख्यमंत्री आवास योजना के बारे में बताते हैं, लेकिन हीरा सिंह को विश्वास नहीं होता, क्योंकि आज तक उन्हें ऐसी कोई भी सुविधा नहीं मिली थी। ऐसे में उन्हें लगा था कि ये बातें सिर्फ और सिर्फ भाषणों में होती है। लेकिन इसके बाद मुख्यमंत्री आवास योजना के तहत आवास बनाने के लिए और सहायता राशि उपलब्ध करवाने के लिए पंचायत में आवेदन प्रस्तुत किया गया, जिस पर ग्राम पंचायत द्वारा उनकी आवास की ज़रूरत को देखते हुए आवेदन को अनुमोदित करने के बाद स्वीकृति के लिए खंड विकास अधिकारी कार्यालय राजगढ़ भेजा गया। इसके बाद मकान निर्माण के लिए उन्हें एक लाख पचास हजार की राशि स्वीकृत हुई। उन्हें ये भी बताया गया कि मकान निर्माण के लिए राशि उपलब्ध करवाने के अलावा पिचानवे दिन तक मनरेगा का काम भी मिलता है। फिर क्या था, हीरा सिंह ने अपने मकान का काम शुरू किया और अब उनका मकान पक्का है और वो इस मकान में खुशी-खुशी अपने परिवार के साथ रह रहे हैं। हीरा सिंह ने इस मौके पर पंचायत प्रधान सीएम Jairam Thakur और प्रदेश सरकार का शुक्रिया अदा किया। अंत में बस इतना कहना चाहेंगे कि अगर ग्राम पंचायत प्रधान जागरूक है और काम करने के प्रति उनकी नीयत साफ है तो प्रदेश सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ निचले तबके के लोगों को भी मिल सकता है।